नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का pathfinder पर। सो, पिछले साल की बात है, in fact to be more precise पिछले साल के सितंबर महीने की ही बात है जब Five Eyes Network एक बार सुर्खियों में आया था। ये Five Eyes बेसिकली इन पांच कंट्रीज का एक Network है जो कि आपस में काफी बड़े लेवल पर इंटेलिजेंस गैदरिंग और इंटेलिजेंस शेयरिंग करती हैं। उस टाइम पर Japan के द्वारा यहां पर रुचि दिखाई गई थी कि वो इस पर्टिकुलर Five Eyes Network का सिक्स्थ आई बनना चाहता है। अभी तक लेकिन वो फाइनल डेवलपमेंट सामने नहीं आई है। एक बार फिर से Japan की तरफ से ऐसा कहा जा रहा है कि वो इस Five Eyes Network का हिस्सा बनना चाहता है। तो बात करेंगे सबसे पहले तो कि ये Five Eyes Network एग्जैक्टली क्या चीज है, क्यों Japan इसका हिस्सा बनना चाहता है, एंड मोर इंपॉर्टेंटली कि क्या Japan वाकई में इसका हिस्सा बन सकता है या फिर नहीं, उसके बारे में डिस्कशन भी आप लोगों के साथ करी जाएगी। चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं यहां पर दिए गए टेलीग्राम चैनल के माध्यम से अथवा मेरे पर्सनल टेलीग्राम चैनल के माध्यम से। इसके अलावा आप सोशल मीडिया चैनल्स पे और Unacademy की ऐप पे मुझसे जुड़ सकते हैं using this particular handle, right. तो सबसे पहले तो directly coming to the point, Five Eyes basically कुछ ऐसा सा Network था जो कि वर्ल्ड वॉर टू के बाद कुछ सीक्रेट मीटिंग्स के माध्यम से बनाया गया था। एग्जैक्टली इसको कब बनाया गया था इसके बारे में जानकारी नहीं सामने आई है। ये बेसिकली वो वाली पांच कंट्रीज हैं जिनकी हिस्टोरिकल और कल्चरल टाइज काफी ज्यादा पुरानी है और इसीलिए कहा भी जाता है कि इनकी जो एंग्लो सैक्सन हेरिटेज है, because of the common Anglo heritage, इसकी वजह से इस पर्टिकुलर Network को बनाया गया था। एंड ऑल्सो इनका जो लैंग्वेज है वो पांचों कंट्रीज का लैंग्वेज इंग्लिश लैंग्वेज ही यूज होता है। इसमें जो काफी बड़ा अग्रीमेंट हुआ था उस टाइम की बात है, इसको इसी अग्रीमेंट के नाम से जाना जाता है यूके यूएसए अग्रीमेंट, जो कि बेसिकली डील करता है in things like signal intelligence analysis and more importantly sharing of information जो कि ऑब्टेन करी जाती है वायर टैपिंग Network से फॉर सिक्योरिटी पर्पसेस। ये इस पर्टिकुलर Network का, इस पर्टिकुलर अग्रीमेंट का सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि ये कंट्रीज एक दूसरे के साथ जो भी इंटेलिजेंस ऑब्टेन करती हैं उसको शेयर भी करती हैं फॉर सिक्योरिटी पर्पसेस। पिछले साल सितंबर 2020 की बात है, Japan के उस टाइम के जो डिफेंस मिनिस्टर थे उनका नाम था कोनो। इन्होंने यहां पे कहा था Japan wants de facto six eyes intelligence status, defence के चीफ के द्वारा कहा गया था कि हमें भी इस पर्टिकुलर Network का हिस्सा बनाया जाए। इनफैक्ट उस टाइम पे केवल इनके द्वारा ही नहीं, यूके के पीएम मिस्टर बोरिस जॉनसन ने भी कहा था कि हम भी चाहते हैं कि Japan इसको आके ज्वाइन करे, और यूएस के जो उस टाइम पे डेप्यूटी सेक्रेटरी ऑफ स्टेट थे रिचर्ड आर्मिटाज, उन्होंने भी कहा था कि हम भी चाहते हैं कि Japan इस पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन को आके ज्वाइन करे। इस बार क्या हुआ है कि Japan का एक नया पेपर सामने आया था जो कि दिसंबर 2020 की रिपोर्ट थी, जिसका कि टाइटल था towards establishing an economic security strategy, जिसमें कि Japan ने कहा कि हम फिर से एक बार कोशिश करना चाहते हैं कि हम Five Eyes के अलायंस का हिस्सा बन जाएं। कोई यहां पर बाकी कंट्रीज ने मना नहीं किया है, लेकिन हाँ बातचीत चल रही है, लेकिन अभी तक कोई फाइनल चीज सामने नहीं आई है।
Japan के जो कारण थे उसको समझ लेते हैं। सबसे पहला कारण Japan के जो एक्स डिफेंस मिनिस्टर थे उनके द्वारा कहा गया था कि Japan जो है वो कॉपरेशन को इसलिए बढ़ाना चाहता है US और यूके के साथ because हम सभी कंट्रीज की जो वैल्यूज हैं वो लगभग सेम है। Japan can get closer even to the extent of it being called as the six eyes. तो इन्होंने ये कहा था कि हमारी जो वैल्यू सिस्टम्स हैं क्योंकि वो सबसे ज्यादा कॉमन है, बट इसका जो मेन कारण था वो असल में इट वाज चाइना। पिछले साल की बात है और इवन इस साल Japan और चाइना के बीच में तनाव काफी बढ़ चुका है, जिसके कई सारे फैक्टर्स हैं। पहला फैक्टर ताइवान है, दूसरा फैक्टर ईस्ट चाइना सी है, तीसरा फैक्टर साउथ चाइना सी है, जहां पे चाइना काफी ज्यादा आक्रामक रूप ले चुका है। इसी की वजह से Japan का यह मानना है कि हम इस पर्टिकुलर एरिया में Five Eyes Network का हिस्सा बनना चाहते हैं, सो that जो भी इंटेलिजेंस हो वो हमारे पास भी पहुंच सके और जो भी इंटेलिजेंस हमारे पास है वो आपके साथ हम लोग शेयर कर सकें। तो मेन Japan का मुद्दा यह है कि we want to obtain the classified information at an early stage so that हम चाइना के खिलाफ यहां पे स्टेप्स ले सकें। चाइना के एंगल को काफी क्लियरली बताया गया है, as a defence minister and the one responsible for Japan security, I have to say that I have very grave concerns about the Chinese activity in the East China Sea and the South China Sea. ये स्टेटमेंट दिया गया था कोनो के द्वारा, पिछले साल सितंबर की बात है। इतना ही नहीं, इन्होंने इंडिया चाइना पर जो गतिरोध चल रहा था सीमा के ऊपर उसको भी उठाया और बताया कि चाइना जिस तरीके से हर जगह पे जाके यूनिलेटरली स्टेटस को को चेंज करने की कोशिश करती है, ये सीधा-सीधा दिखाता है कि आज की डेट में चाइना को एक हाई प्राइस पे करवाना ही होगा, जिसकी वजह से अगर हम इसका मेंबर बन जाते हैं it can be really really fruitful. लेकिन अब सवाल ये आता है कि क्या Japan वाकई में इसका हिस्सा बन पाएगा? इसको लेकर कई सारे विशेषज्ञ, कई सारे एक्सपर्ट्स अपनी राय देते हैं। पहले हम उन कारणों की बात कर लेते हैं कि किसकी वजह से Japan इसका हिस्सा नहीं बन सकता है। दोस्तों, आपको जान के हैरानी होगी कि Japan की खुद की कोई सिक्योरिटी यहाँ पे एजेंसी बहुत ज्यादा स्ट्रांग नहीं है, क्योंकि जब भी सिक्योरिटी की बात आती है, इंटेलिजेंस गैदरिंग की बात आती है, Japan शुरू से ही अमेरिका के ऊपर रिलाई करता आया है। तो बिकॉज Japan का कोई बहुत ज्यादा सॉलिड सिक्योरिटी एजेंसी अवेलेबल नहीं है, क्योंकि इनका जो सिक्योरिटी क्लियरेंस का सिस्टम है ये भी कोई बहुत ज्यादा बेहतरीन नहीं है, इसकी वजह से जो बाकी पांच कंट्रीज हैं वो Japan को इसका हिस्सा बनाने में ज्यादा इंटरेस्टेड शायद नहीं है, बिकॉज यहां पर Japan के एरिया में क्लासिफाइड इंफॉर्मेशन का कॉन्सेप्ट काफी ज्यादा कम है। अगर आप देखेंगे इनकी जो सिक्योरिटी एजेंसीज हैं वो सीआईए और एमआई सिक्स जो कि US और यूके की एजेंसीज हैं उसके कंपैरिजन में, उसकी तुलना में काफी ज्यादा छोटी हैं, both in terms of budget and the staffing, यानी कि इनका जो स्टाफ है वो भी बहुत कम है, इनको पैसे की अलॉटमेंट भी काफी कम करी जाती है। मोर इंपॉर्टेंटली Japan का कॉन्स्टिट्यूशन इस तरीके से डिजाइन किया गया है कि वहां पर लोगों के ऊपर नजर रखनी, सर्वेलेंस करनी, उनका संविधान ही उनको अलाउ नहीं करता है, यानी कि जो भी कम्युनिकेशन होती है उसकी प्राइवेसी बहुत ज्यादा मेंटेन करी जाती है। The government can not engage in domestic signals intelligence operations, और यहां पर भी अगर करना होगा तो सिटीजन से अनुमति लेनी पड़ती है, वो चीज Japan में ऑलरेडी दी गई है। इतना ही नहीं, Japan की जो नेशनल पुलिस एजेंसी है वो केवल और केवल क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशंस को मॉनिटर कर सकती है अगर मान लीजिए यहाँ पर किसी और तरह की इनको इन्वेस्टिगेशन करनी है, उसमें ये सिग्नल्स को मॉनिटर भी नहीं कर सकते हैं, यानी कि कोई भी ऐसा ऑपरेटर्स नहीं है जो कि कॉन्स्टेंटली सिग्नल्स को गैदर करे और साइबर इंटेलिजेंस के एरियाज में काम करे। ये सारी की सारी कमियां एक तरीके से ये बता रही हैं कि Japan Five Eyes का हिस्सा नहीं बन सकता है। लेकिन हाल ही में एक नया आर्टिकल सामने आया है जिसको हम लोग रेफर कर रहे हैं, ईस्ट एशिया फोरम में ये वाला आर्टिकल सामने आया था जिसमें कि बात करी जा रही है कि Japan के चांसेस काफी ज्यादा बेहतर हो चुके हैं। उसके पीछे कारण क्या है? पहली बात यह है कि स्पेस के सेक्टर में जहां पर आज की डेट में काफी कंट्रीज मिलिटरीली अपने आप को जो है बेहतर बना रही हैं, Japan वहां पर काफी बेहतर चीजें ऑफर करता है। Japan आज की डेट में seven high performance information gathering satellites हैं जो कि डिप्लॉय कर चुका है। ये वाली जो सैटेलाइट्स हैं बहुत ही बारीकी से काम करती हैं और साथ ही में ये वाली जो सैटेलाइट्स का रेजोल्यूशन है it is less than thirty centimetre, यानी कि आउटर स्पेस से ये एक ह्यूमन हेड को भी आइडेंटिफाई कर सकती हैं। इतना ही नहीं, Japan आगे जाके एक टेन सैटेलाइट सिस्टम को लॉन्च करने वाला है जिसकी सीधा सीधा मदद Five Eyes के इंटेलिजेंस गैदरिंग की क्षमताओं को हो सकती है। इसके बाद ऐसा भी कहा जाता है कि जो ये वाली सैटेलाइट्स हैं जिसको हम लोग आईजीएस बोल रहे हैं, ये वाली सैटेलाइट्स इस पूरे के पूरे एरिया में निगरानी रखने में काफी ज्यादा हेल्प कर सकती हैं, जिसमें कि रशिया आता है, then South Korea, North Korea and even साथ में आपका ताइवान चाइना का एरिया भी आ जाता है, जहां पर भी आपकी बाकी Five Eyes नजर रखना चाहती हैं। इसके अलावा इसके कुछ साल पहले की बात है, एक बहुत बड़े पैमाने पर वॉर गेम हुई थी जिसका नाम था श्राइवर वॉर गेम। आप यहां पे देख सकते हैं इस पर्टिकुलर वॉर गेम में Five Eyes के साथ साथ और फ्रांस और जर्मनी के साथ साथ फ्रांस ने भी हिस्सा लिया था और अपनी स्पेस सेक्टर में मिलिट्री कैपेबिलिटीज को भी शो ऑफ किया था। यानी कि सिंपल सी बात यह है कि Japan आज की डेट में काफी कुछ ऑफर कर सकती है to the Five Eyes network अगर उसको हिस्सा बनने का मौका दिया जाता है। तो कुछ चीजें हैं जो कि Japan के फेवर में काम कर रही हैं, कुछ चीजें हैं जो कि Japan के खिलाफ काम कर रही हैं, primarily because of its constitution. लेकिन हाँ, ऑब्जर्वर्स का, एक्सपर्ट्स का यह मानना है कि अगर आज Japan अपनी सिग्नल इंटेलिजेंस की एक्टिविटीज और उनकी जो चीजें हैं उसको थोड़ा बेहतर कर लेगा, उस केस में Japan के जो चांसेस हैं वो काफी ज्यादा बेहतर हो सकते हैं। दोस्तों फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। जाने से पहले आपको बताना चाहूंगा कि 2021 के UPSC प्रीलिम्स के लिए मैं आपके लिए एक स्पेशल सीरीज रन कर रहा हूं जिसके सारे के सारे लिंक्स आपको मिल जाएंगे इस पर्टिकुलर ANIUPSC Library के अंदर। स्केड्यूल आपके सामने हमने रख दिया है। इसके अतिरिक्त अगर आप लोग UPSC की तैयारी करना चाहते हैं और Unacademy से सब्सक्रिप्शन बाय करना चाहते हैं तो आपके लिए कई सारे ऑफर्स Unacademy लेकर आया है, जिसमें कि अगर आप लोग एक साल का कोर्स खरीदते हैं तो वो आपको पड़ेगा 44.5 का, दो साल का खरीदते हैं तो पड़ेगा 64.8 का। आप लोग इसमें अपग्रेड भी कर सकते हैं to the iconic if you feel कि आपको मेंटर की आवश्यकता है। याद रखिए आपको इसमें कोड यूज करना है ANIUPSC to get all these various offers. इसके अलावा ऑप्शनल भी आप लोग परचेज कर सकते हैं using this particular Unacademy platform. इतना ही नहीं, नए बैचेस शुरू होने वाले हैं एक सितंबर से और साथ ही में वन ईयर टू ईयर बैचेस चल रहे हैं जिसमें कि आपकी पूरी की पूरी प्लानिंग और स्ट्रक्चरिंग Unacademy ही करवाएगा। मेरे द्वारा भी आप ये सारे के सारे बैचेस को यहाँ पर आके एनरोल कर सकते हैं। संडे के दिन होता है कॉम्बैट, इसमें हिस्सा लेना बिल्कुल भी ना भूलें using my code ANIUPSC. Thank you for listening, stay tuned and stay safe.